नमस्कार आप देख रहे हैं हमारा खास शो न्यूज 18 मध्यप्रदेश 36 गड़ पर इस खास शो में बात उस शक्षित की जिसने देश में हिंदुत्व का धर्म ध्वज उठाया पूरे देश में राममय माहौल बनाया और खुल कर राम को भारत की आस्था का विशे बताया बात बीजेपी के उस लाल की जो आज भारत का रत्न है जी हां बात बीजेपी के वरिश्ठतम नेता और भारत रत्न पाने वाले स्टेटमैन लाल कृष्ण आडवानी की जिन्होंने सियासत की अपनी अलग शैली से रामर थ्यात्रा से देश के सर्वोच सम्मान का सफर तै किया संहर्ष, सियासत, हिंदुत्तों के बड़े पैरोकार भारतीय सियासत में पहले हार्ड लाइनर जाम के अटूर्ट भाग्त सियासत में भी विरासत बचाने की बात करने वाले लाल कृष्ण आडवानी पूरज निकलेगा सबसे लंबे वक्त तक बीजेपी के अध्यक्ष रहे बतोर सांसद तीन दशक लंबी पारिंग मैं लाल कृष्ण आडवानी इश्वर की शबत लेता हूं देश के पुर्व ग्रिह मंत्री और पुर्व उपप्रधान मंत्री यानि हिंदुस्तान की सियासत का है कैसा मंझा हुआ खिलाड़ी जिसने बीजेपी को महज 37 साल में शुन्य से शिखर तक पहुँचा कर दम लिया बेहत बुद्धि जीवी काविल और मजबूत नेता जिनके अंदर मजबूत और संपन भारत का विचार जड़ तक समाहित हो जिसने किसी भी परिष्थिती में राष्ट्रवास से समझोता ना किया हो सियासत की ऐसी शक्षियत हैं लाल कृष्ण आडवानी 1984 में भारतिय सियासत में बीजेपी नाम के जिस दल का व्रिक्षा रोपन हुआ अटल आडवानी की जोडी ने उस पर पहला फल दिया भारतिय सियासत का ये पुरोधा अपने रिटार्मेंट के बाद एक बार फिर चर्चा में हो तो इसकी भी एक वजह है पीम मोधी ने ट्वीट कर भी उन्हें भारत रत्न मिलने की बधाई दी और शब्दों से आडवानी के प्रती अपने प्रेम और सम्मान को जाहिर किया जाम के नाम पर देश को एक जुट करने वाला सियासत का ये पुरोधा अब भारत रत्न है अजात शत्रू अटल जी के बाद ये सम्मान पाने वाला दूसरा नाम बन गए हैं अटल युग में संघर्ष से स्यासी व्यूह रचने वाले अलके आडवानी ने अपने राजनितिक करियर में भी एक बात को अपना मंत्र बना लिया सनातन संस्कृती और संसकार यात्रा, सफर, तिर्थ यात्रा, प्राचीन भारतिय परंपरा के ये शब्द आडवानी के स्यासी सूत्र बन गए इसने भारतिय राज़िती में एक ऐसी लकीर खीची जिससे आज देश में आधे से अधिक हिस्से में भगवा लहरा रहा है रत यात्रा ने राम मंदिर आंदोलन को और धार दी तो भारत उदय यात्रा और जनादेश यात्रा ने बीजेपी की भविस्त की राह को आसान किया 1990 में जब देश विकट परिस्थितियों से जूज रहा था जातिवाद के तत्व एकता और अखंडता को तार तार करने पर तुले हुए थे तब आडवानी ने मंडल के बदले कमंडल वाली राजनीती खड़ी कर देश को राम नाम के सूत्र में बांधा ये वो दोर था जब देश में जात्पात के आधार पर सियासी दल समाज को अलग-अलग बाटने पर तुले हुए थे तब आडवानी जी ने राम मंदीर आंदोलन से राष्ट की दबी कुछली पावनावों को नई जगह ही नई दी बलकि हमारे देश के उच नेतिक आधर्शों को भी पुर्ण परतिष्ट किया था और उसकी शुरुवाद इसी सोमनाथ मंदीर से रथ यात्रा के जरिये हुई आडवानी ने अपनी रथ यात्रा एक ऐसे दोर में शुरू की जब लोग दिल्ली में बैठे अपनी सत्ता को जाती और धर्म के बटवारे से मजबूती देने पर तुले हुए थे तब भीजेपी का यही पुरोधा रथ यात्रा के जरिये सनातन संदेश जनजन तक ले कर गया ये एक ऐसी यात्रा थी जो भारत के चमकदार समुद्र तट से शुरू होकर हिमाले की उचाईयों तक गई ये किसी इट पत्थर को जोड़कर एक मंदिर बनाने की यात्रा भर नहीं थी ये राष्ट्र की भावनाओं से अपने एक पुझ्य को उनका सही अस्थान दिलाने की यात्रा थी जिसके शिल्पकार खुद अब के प्रधान मंत्री नरंद्र मोधी थे भारत की जन भावना को उठाने और विवादित धाचे के विध्वन्स के बाद उन्हें सीवी आई ने आरोपी बनाया लेकिन उनके होसले कभी डिग नहीं पाए आठ नॉम्बर 1927 को कराची में जनमे लाल कृष्ण आडवानी को आजादी के फोरन बाद अपना घर छोड़ कर भारत आना पड़ा था बटवारे का दर्द वो बच्पन में ही जहल चुके थे लिहाजा बच्पन से ही RSA से जोड़कर समास सेबा और राष्टरबाद को जीवन समर्पित करने का फैसला किया आगे हम उनके इसी सामाजिक और सियासी संहर्ष की कहानी को जानेंगे जिसमें बीजेपी की अस्थापना से लेकर आडवानी के उपप्रधान मंत्री बनने तक की कहानी है ब्योरो रिपोर्ट न्यूस जेटी कराची में जन में दिल्ली में संहर्ष किया और गांधी नगर को अपनी कर्म भूमी बनाई 84 के चुनाव में जब बीजेपी को करारी हार मिली तो आडवानी ही वो नेता थे जिसने बीजेपी की विचार धारा को राम मंदिर की धार से जोड़ा और ऐसा जन आंदोलन खड़ा किया कि पूरे भारत की सियासत ही बदल कर रग दी देखिए लाल कृष्ण अडवानी का वो संगर्ष जिसमें बीजेपी के शुन्य से शिखर तक पहुँचने की कहानी चिपी है जिसमें रथियात्रा आंदोलन के शिल्पी मोधी की कहानी जुड़ी है मैं लाल कृष्ण अडवानी इश्वर की शबत लेता हूँ 12 सितंबर 1947 हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच एक बटवारे की लकीर के बाद ट्रेन के इंजन की धगधग हर स्टेशन पर सुनाई दी रही थी तड़पड तड़पड करती रेल की पटरियां और पटरी के ऊपर दोड़ती ट्रेन जो खचाखच विस्थापितों से भरी थी ऐसा ही एक विस्थापन जेलते हुए इलके अडवानी की शोरा वस्था में ही पाकिस्तान के कराची से हिंदुस्तान पहुसते हैं और उनके संघर्ष के सुरुवात भी यहीं से होती है आजादी आई तो आजादी के साथ साथ विभाजन भी आये देश के दो टुकड़े हुए लेकिन इतिहास का विस्थेशन करने वाले इस बात को जानते हैं कि अंग्रेश की कुटिल नीती ने भारत को केवल दो हिस्सों में नहीं बाटा उनकी चतुराई ने उनकी कुटिलता ने भारत के विगठन के भी बीज बोए केवल विभाजन नहीं हुआ बटवारे की जिस वजह ने आडवानी से उनके बच्चपन की गलियां छीनी भारत आते ही उन्होंने उसी विचारधारा के खिलाब शंखनाद कर दिया सिंध के आडवानी में भारत आने के बाद पडिवर्तन आया और वो आरेसेस के प्रचारक बन गए सिंध से आये प्रचारकों और वरिष्ट नहताओं को इसी जोधपुर में एकटा होने के लिए कहा गया ताकि आने वाले दिनों की योजना का निर्मान हो सके आरेसेस के नेताओं ने सिंध से आये प्रचारकों को निर्देश दिया कि वे बटवारी के बाद आतर रहरे लोगों की सहायता करे यही एलके आडवानी का सबसे पहला मिशन था जोधुपुर केंप खत्म होने के बाद लालकृष्ण आडवानी को राजस्थान के अन्य इलाकों में भीजा गया ताकि वहाँ भी पाकिस्तान से लोट रहे लोगों की मदद कर सकें और इस तरह संगहर्ष के शुरुवात का एक दशक राजस्थान ही उनकी कर्म भूमी बन कर रहा पहले प्रचारक के तौर पर और फिर भारतिय जनसंग के फोर्ण कालीन कारेकरता के तौर पर 1957 में आडवानी को राजस्थान छोड़ कर दिल्ली आने के लिए कहा जिसमें अटल बिहारी वाजबई और दूसरे निर्वाचित सांसदों की उन्हें मदद करनी थी इसके बाद दिल्ली इनके काम और राजनीती का अखाड़ा बन गई राजनीती में लालकृष्ण आडवानी का प्रवेश नगरपालिका से हुआ पार्टी की संसदिय विंग में काम करने के अलावा उन्हें दिल्ली की जनसंग इकाई का बत और महाव सचिप पत सम्हालने की जिम्यदारी दी गई पार्टी कॉंग्रस के खिलाप थी जो उस समय अपने शिकर पर थी ऐसे में असी के सदन में जनसंग ने 25 सीटे जी ती जो कॉंग्रस से महज दो कम थी CPI में आच सदस्य थे ये आडवानी की पहली सियासी सफलता थी और्गनाईजर के साथ आडवानी की 7 साल लंबी पारी अचानक 1967 में खत्म होने को आ गई दिल्ली की राजनीती में एक नई जिम्यदारी आ गई थी दिल्ली को 1952 में पोर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया था और विरोध में आडवानी जी को सुर बुलंद करने की जिम्यदारी दी गई 1967 में पाँच महीनों के अंतराल में दिल्ली में तीन चुनाओ हुए और लगभग एक साथ लोकसभा चुनाओ, मेट्रोपॉलिटन कॉंसिल और नगरपालिका के चुनाओ जनसंग ने लोकसभा में 7 में से 6 सीटे हासिल की, काउंसिल में 56 सीटों में से 33 और 100 में से 52 सीट नगरपालिका में हासिल की थी यानि अटल आडवानी की जोड़ी धरातल पर कमाल दिखाने लगी थी ये उस दौर की बात है जब देश में कॉंग्रिस का एक शत्र राज हुआ करता था अब वक्त आडवानी के सियासत में सीधे उतरने का था लिहासा अप्रेल 1970 में इंद्र कुमार गुजराल का कारेकाल पूरा होने पर एलके आडवानी को जनसंग ने राज्य सभावेज दिया देश की सियासत करवट बदल रही थी फरवरी 1968 में पार्टी अध्यक्ष अटल भिहारी वाजपई थे 1971 के आम चुनाओं के बाद अटल भिहारी वाजपई ने पदबुक्त होने का सोचा लिहाजा दिसंबर 1972 में जनसंग के अध्यक्ष लालकरिशन अडवानी बन गए इसी जगा जनसंग का दफ्तर हुआ करता था ये अजवेरी गेट पर अब भारतिय मज़ूर संग का दफ्तर है मुरारजी तेसाई 24 मार्च 1976 को भारत के पाँच में प्रधान मंत्री बने दो दिन बाद कैबिनेट का शपत रहन था आडवानी जी जनसंग में उन तीन लोगों में एक थे जो नई सरकार में शामिल हुए थे जनसंग अब खत्म हो चुकी थी और बीजेपी के नाम से नए दल की नीप पड़ चुकी थी वो तारीख थी 5-6 अप्रेल 1980 दिल्ली के फिरोश शाह ग्राउन में 3500 प्रतिनिधी कठे हुए और भार्जिय जनता पार्टी नामक एक नए संगठन का गठन हुआ अटल बिहारी भाजपई को पार्टी का पहला अध्यक्ष चुना गया जिसके संस्थापक सदस्यों में शामिल हुए लाल कृष्ण आडवानी के जहां राम का जन्म हुआ था अध्याप नारा लगा रहे थे कि मंदिर वही बनाए है राम जन्म भूमी के स्थान पर मंदिर निर्माण के लिए आंदोलन की शुरूआत करने लगी आडवानी के नत्रतों में बीजेपी राम मंदिर आंदोलन का चेहरा बन गई जिसका स्वारनी सभी ने 22 जन्म देखा आज हमारे राम आ गए है नब्य के दशक में एक तरफ मंदल की राजनिती थी तो दूसरी तरफ अटल आडवानी की जोडी ने कमल की राजनिती खड़ी कर दी कल तक जो पार्टियां राम का नाम लेने से डरती थी वही बीजेपी ने राम मंदिर को अपना एजन्डा बना कर सियासत में नई विचार धारा की नीव रख दी 1996 के आम चुनावों में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनी राश्पती ने भी बीजेपी को सरकार बनाने के लिए आम मंत्रन दिया हाला कि ये सरकार लंबे समय तक नहीं चली तेरा दिन में ही गिर गई तब जब संसद में अटल जी ने भाशन दिया तो वह एतिहासिक हो गया बीजेपी के नेतरतों में अटल बिहारी वाजपै के नेतरतों में तेरह दिन की फिर तेरह महीने की और फिर पूर्ण कालेक सरकारे Castro कर आई पूरे देश में राम नाम की लहर दोड़ चुकी थी 1999 में 13 लोग सभाज चुनाव देश के इतिहास में एतिहासिक साबित हुआ क्योंकि ऐसा पहली बार हो रहा था कि संजुक्त मोर्चे की पार्टियों को पोर्ण बहुमत हासिल हुआ था और एक स्थाई सरकार ने पांस साल का अपना कारेकाल पूरा किया था इस सरकार का नत्रत अटल जी ने किया था और लालकिष्ण अडवानी देश के ग्रिह मंत्री थे उस दौर में एंडिये सरकार ऐसी एकलौतिक गैर कॉंग्रसी सरकार थी जिसने 5 साल का करेकाल पूरा किया इसके पीछे भी अटल जी की रणीती और अडवानी जी की मेहनत बताई जाती है इसलिए बाग में लालकिष्ट अडवानी देश के उपपरदान मंत्री भी बने 2004 में बीजेपी की हार के बाद अटल जी ने सक्रियर राजनीती से सन्यास ले लिया और अब सारा दारोमदार अडवानी के कंधु पर था वो 2004 और 2009 में लोग सभावे निता प्रतपक्ष रहते हुए काला धन और करफशन जैसे मुद्दो को जम कर उठाया जिसने भविश्य में बीजेपी के विजय की नीव तयार की बीजेपी के 25 वर्ष पूरे होने पर 2005 दिसंबर में आडवानी ने पार्टी अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया उनकी जगे समाली राजनास सिंग ने 10 दिसंबर 2007 को बीजेपी पार्लिमेंटरी बोर्ड ने अपचारिक तोर पर एलान किया कि 2009 के आम चुनाव के लिए प्रदालक्रिस्ट आडवानी ही प्रधानमंत्री पत के उमिद्वार होंगे हाला कि नतीजे खिलाफ गए और आडवानी ने 15 वी लोकसभा के लिए सुस्मा सुराज को निताप्रतिपक्ष बनाया 2009 से 2014 के बीच हिंदुस्तान की सियासत तेजी से करवट बदलने लगी एक तरफ करप्षन से घिरी कॉंग्रस थी तो दूसरी तरफ चिंगारी की तरह फ्यलता अन्ना अंदोलन आडवानी तब भी सडक पर संघर्श कर रहे थे लेकिन उन्हें पता था कि अब वक्त किसी नए नेता को बागडोर सौपने की है फिर 2013 में वो घड़ी सामने आई जब खोद आडवानी ने नरंद्र मोदी को बीजेपी का पी-म केंडिडेट गोशित कर एतिहासिक फरसला लिया दरेंद्र भाई के माध्यम से जो अभियान चला है और जिस अभियान के परिणाम अभी दो दिन पहले आए है और जिन परिणामों के फलस्वरूपी हम आज का ये कारकम करके है और उनको एक महत्वपूर्ण जवाबदारी सोप रहे है ये सारे के सारे इतिहासिक फरसली बन रहे है 2014 के लोगसभाज चुनाव में लाल कृष्ण आडवानी मार्ग दर्शक की भूमिका में थे जब नतीचे आये तो 37 साल पुरानी अटल आडवानी की बनाई पार्टी ने इतिहास रच दिया था पहली बार बीजेपी पूर्ण बहुमत में थी जीत के नायक थे नरंडर मोदी लेकिन महा विजय के बाद भी मोदी की महानता देखिए उन्होंने अपने सीनिया लीडर आडवानी को तब भी नहीं भुलाया 96 साल के लाल कृष्ण आडवानी अब भारत रत्न से नवाजे जा चुके हैं ये तो वो सम्मान है जो दुनियावी है प्रधान मंत्री नरंडर मोदी उनका कितना सम्मान करते हैं इसकी तस्वीरें अकसर देखने को मिलती रहती है चाहे बड़े हो या कोई दूसरा मोखा प्यम मोदी अकसर अपने इस सीनियर नेता और सियासत के पुरोधा लाल कृष्ण आडवानी के घर पर उनसे मुलाकात करते नजर आ जाते हैं बताते हैं कि बीजेपी और मोदी के लिए आडवानी कितने इंपोर्टेंट हैं और ये भी बताता है कि पीम मोदी और बीजेपी अपने सीनियर लीडर्स को सम्मान देना बखो भी जानते हैं ब्यूरो रिपोर्ट निउस 18